हेलो एवरीवन, तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ matar mushroom ki recipe, जिसे आज हम घर पर बहुत ही कम सामान, कम समय और कम मेहनत में बना करके तैयार करेंगे। लेकिन इसका स्वाद ऐसा कि बाहर वाले मशरूम का स्वाद आप भूल जाओगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगा और रेसिपी भी बहुत आसान है। तो वीडियो को आप पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा और हमेशा की तरह अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए फटाफट से आज की इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए मैंने यहाँ पे मशरूम लिए हुए हैं, ये तकरीबन 200 ग्राम है। प्याज एक medium size का है, मटर 100 ग्राम। यहाँ पे मैंने तीन टमाटर, अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। मसालों में मैंने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच Paneer masala, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे Garam Masala लिया हुआ है। तो सबसे पहले हमें मशरूम को कट करना होगा। तो यहाँ पे मैंने मशरूम को अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। तो मैं यहाँ पर इसे कुछ इस तरीके से पतले पीसेस में कट कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं बहुत ज़्यादा टुकड़े नहीं करना तो आप इसे सिर्फ बीच में एक बार कट कर लें। बस आप ध्यान रखिए कि जो नीचे वाला कॉर्नर वाला हिस्सा होता है वो आप इससे हटा दें। तो बिल्कुल इसी तरीके से बाकी सभी मशरूम को यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। सबसे पहले अब हमें एक कढ़ाई लेना है और इसमें डालेंगे तेल। सबसे पहले मैं यहाँ पे मशरूम को भून रही हूँ। हालांकि ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप मशरूम को बिना भुने भी बनाना चाहते हैं तो आप आराम से बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा भून ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच तेल डाला है और इसमें मशरूम को डाल देंगे। इसे अच्छे तरीके से मिला करके हमें इसे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही भून लेना है। मशरूम को भून करके मैंने इसे निकाल लिया है। अब हमें मसालों को भुनना होगा। तो यहाँ पे मैंने उसी कढ़ाई में तकरीबन दो चम्मच तेल और लिया है। तो तेल को हमें गर्म होने देना है और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे तकरीबन एक चम्मच जीरा, दो मैंने तेज़पत्ता लिया हुआ है और ज़रा सा हींग लिया हुआ है। इसका बहुत ही बढ़िया फ्लेवर भी आता है और इसके साथ ही हींग हमारे डाइजेशन के लिए काफ़ी बढ़िया होता है, तो ये आप इसमें ज़रूर डालिएगा। कुछ सेकंड्स के लिए इसे हमें क्रैकल होने देना है ताकि इसका एक बढ़िया सा फ्लेवर तेल में आ जाए। इसके बाद इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे भी हमें थोड़ी देर के लिए भुनना होगा। फ्रेंड्स, जब आप इसे भुने तो आप इसे लो फ्लेम पे भुनें क्योंकि ये कढ़ाई में तुरंत चिपकता है। अदरक और लहसुन जब हल्का सा भुन जाएंगे इसके बाद हमें इसमें कटा हुआ प्याज डाल देना है। मैंने यहाँ पे प्याज को चॉप्ड करके यूज़ किया हुआ है, अगर आप चाहें तो इसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हो। प्याज को भी थोड़ी देर के लिए भून लेंगे ताकि इसका भी कच्चापन हल्का सा निकल जाए। इसके बाद हमें इसमें टमाटर वाला पेस्ट ऐड कर देना है। टमाटर को डालकर इसे भी अच्छे तरीके से मिला देंगे और थोड़ी देर के लिए भून लेंगे।
टमाटर को डाल करके इसे भी मैंने तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए भुना है और इसके बाद मैंने इसमें सारे मसाले ऐड कर दिए हैं Garam Masala को छोड़ करके। Garam Masala को हमें बाद में ऐड करना है। इसके साथ ही इसमें नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखिए कि शुरुआत से हमने कहीं पर भी नमक ऐड नहीं किया है, तो इस वक्त आप इसमें टोटल स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दें। मसालों को अच्छे तरीके से मिला करके लो फ्लेम पर भुनें ताकि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पके। तो यहाँ पे जो हमारा मसाला है वो बहुत ही बढ़िया पक चुका है, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो इस टाइम पर मैंने इसमें मटर ऐड करी है। फ्रेंड्स, ये स्टोर किए हुए मटर थे जो मैंने आपको फ्रोज़न मटर बताया था ना कैसे किया जाता है, वो वाले मटर हैं। हालांकि ये आपको मार्केट में भी अवेलेबल होते हैं, तो आप वो भी मार्केट से ला सकते हो। मटर को भी हमें थोड़ी देर के लिए पकाना होगा ताकि वो भी हल्का सा पक जाए। तो इस टाइम पर मैंने इसमें ऐड कर दिया है मलाई। ये मैंने एक चम्मच ऐड किया हुआ है। घर पे जो नॉर्मली दूध के ऊपर मलाई आती है ना, वो वाला लिया हुआ है। अगर आप चाहे तो फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इससे होता ये है कि जो हमारी ग्रेवी बनती है वो काफ़ी बढ़िया क्रीमी बनती है। इसके साथ ही आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया चीनी। इससे ग्रेवी में काफ़ी बढ़िया मिठास आती है। इसके अलावा मैं इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। इसे हाथों से हल्का सा रब करके ऐड करें, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो इन सारी चीज़ों को डाल करके और तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पका ले ताकि सारे फ्लेवर्स को अच्छे तरीके से ले ले और साथ ही में मटर जो हैं वो भी थोड़े से पक जाए। जब ये सारी चीज़ें आपस में अच्छे तरीके से भुन जाएंगी, इस टाइम पर हमें इसमें डालना है मशरूम को। अब क्योंकि मैंने मशरूम को पहले ही भून लिया है तो इस टाइम पर मैं इसे ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए भुनूंगी ताकि सारे मसालों के फ्लेवर्स को ये अच्छे तरीके से ले ले। हालांकि अगर आपने मशरूम को पहले नहीं भुना है तो आप इसे थोड़ा सा पहले डालें और फिर इसे पकाएं ताकि मशरूम जो है वो थोड़े से पक भी जाए और काफ़ी बढ़िया से सारे फ्लेवर्स को अपने अंदर ले भी ले। तो मशरूम को डाल करके इसे भी चार से पाँच मिनट तक भुनेंगे। इसके बाद इसमें हमें पानी ऐड करना है। आप जिस अनुसार ग्रेवी रखना चाहते हैं उस अनुसार आप इसमें पानी ऐड कर दें। अच्छे तरीके से इसे मिला दें। इस टाइम पर हमें इसमें ऐड कर देना है Garam Masala जो हमने लिया हुआ था, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और इसे भी डाल करके इसमें अच्छे तरीके से मिला दें और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से उबाल आने तक पकने दें। तो बस ये हमारा गर्मा गर्म मटर मशरूम बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार हुआ है फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपकी पूरी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। मिलती हूँ आपसे किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.